प्राकथन अगले शाब्दवित दस्या है जो गुरु दी मात द्वारा नाम प्राव्द करके एक मानत आके उस दी विचार करके तुर्दे हन उह तर्दे हन ते कॉलत आर्दे हन सिरी राग महला ती जा जिने एक मान नामत आया गुर्मत ती विचार जिन्ना ने एकागर चिती नाल परमेशर दा नाम अराद्या है अते गुरु दी मात द्वारा विचार कीती है आत्म ते अनात्म दी तेन के मोखसाद उजले तेत सच्चै दरबार उनन दे मुहूं उस सच्चै दरबार विच सदा उजले हन ओय अम्रत पीव है सदा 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 सच्चै नाम पियार ओ जगत विच जोंदे जी उस सच्चै दे नाम विच प्यार करन करके आत्म सर रूपी अम्रत पीव हन होन ही नहीं सगों सदा सदा पाई रे गुर्मुख सदा पात होई हे पाई गुर्मुख दी सदा ही पात हुंदी है हार हार सदा ते आईये मल हों मैं कड़े तो रहाओ एसले चाहिदा है के असीं भी हार हर नाम नू सदा ते आईये तान जो ओह साड़ी भी हमें रूपी मेलनों तो कड़े ते साड़ी भी पात रह आवे रहाओ मनमुख नाम न जाननी विन नावे पात जाई मनमुख हन ओह जो नाम सिमर्ण नहीं जान दे नाम वी हूने होन करके पात गुआ जान दे हन सब दे साद नायायो लागे दूजय पाई ओ ज्योंदे जी दुएत पाव विच लगे रहे उन्हानू गुरू दे दिते शब्द दा स्वाद ही नहीं आया विस्टा के कीडे पवह विच विस्टा से विस्टा माह समाए जिमें गांद दे कीडे जो गांद विच पैजान दे हन ओह गांद विच ही समाई रहें दे हन पाव मानमख जो विकारां विच जाम दे पाल दे हन ओह विकारां दे स्वाद विच रचे रहें दे हन ओह उन्हा रसां तों उच्चे ओठ ही नहीं सकदे क्योंके ओहो सातगुरु वल रोख नहीं कर दे तेन का जानम सफल है जो चल है सातगुर पाई पर जानम सफल उन्ना दा हुंदा है जो सातगुरु दे पाने मर्जी अनसार चल दे हन पाव एह के विशे ते माय के रसांदा प्यार गुरु दी मातविच तुरियां दूर हुंदा है केवल उन्ना नूं ही तान नहीं तान है उन्ना दी माता नूं जैसने उन्नानू जानम दिता है हर हर नाम ते आई है जिसनो किर्पा करे रजाई ऐसलिए है पाई सदा हरी हर नाम अरा दिये पर एह कार उसनों मिल दी है जैसते वाहिगुरु अपनी रजा नाल किर्पा करदा है पाव जेतु नाम सिम्रन लाग पे आ हैं ताँ एह होना तार के मैं सिम्र रहा हा पर एहे के साई ने मेरे ते अपनी मर्जी नाल मेहर कीती है जेस तरह आप जपाए जपैसो नाओ सुख्मनी साहिब शेमी अस्टपदी एहे होना तारे के मैं जापके सिमर रहा हाँ पर वाही गुरू दी दात समझ के सिमरन विच लगा रहे जिने गुर्मख नामते आया विच हो आप गवाई क्योंके जिनना गुर्मखा ने मान विच आप आप आव गवाई के नामते आया है ओए अंदरों हो बाहरों हो निर्माले सच्च साच्च समाई ओह अंदरों मान करके ते बाहरों सरीर करके मेल रहत हो जान दे हन हाँ ओह सच्च हो जान दे हन ते आंत ओह साच साथ सुरूप विच समाई जान दे हन नानक आये से परवाण है है जिन गुर्मती हरत आये सो हे नानक जागतवे चाई ओह परवाण हन दे हन जो गुरूदी मात द्वारा हरी नामनों त्यांदे हन व्याखिया इस शाबदवेच मान चितला के नाम सिम्रन दा उपदेश है ते गुरूदी मात अनुसार विचार करनी दसी है फाल एस दा दस्या है जियोंदे जी नाम रास्दा अनन्द ते स्रीर शोड के दरगाहे उजल मुख जाना एस दी प्रावती विशे सोख परायन पुर्खानू नहीं क्योंके ओह कीती किर्त तो बने अंत्रीव रोखते सुबाव अनुसार मोड मोड उनना कर्मा विच प्रेर्त हुंदे ते रचे रेंदे हन जिनना दे कारण उनना दी ओह रुची बनी रेंदी सी ओस प्रमप्रा तों कारण ते कारज बन गई रुची अपने गेड विच्चों तान निकल दी है जे अपने तों उच्चे सुच्चे उपदेशनू तारन कीता जावे उस अनसार नाम सिमर्न अख्तियार कीता जावे ताद विशे सुखां तों रुची मोडा खांदी है क्योंके नाम अब आसनाल सीतल सुख अंदर पैदा होन लग जानदा है ओहु विशे सुखां तों ठंडा ते सुखदाई होन करके उन्ना सुखां तों महाडा मोड देन्दा है सीतल सुख पायो मानत्रिपते हर सिमरत स्रामसग लेलाथ बिलावल महला पंजवा यहु गेड़ तुटदा है ते जीव उच्चा उठदा आत्म सुख तक जा अपडदा है जैसनू एह मारग सिमरन दा मिल जावे ओह नाम सिमरे पर एह अपनी होमे दा काम ना समझे एह भी महर समझे क्योंके महर बेना कोई लाग नहीं सकदा मेहर समझन नाल हों पतली पेंदी पेंदी मुक जांदी है हों मुकें आत्म अनपवता उगड़ंदी है ओही परमातम मेल विच पा देंदी है एही है परम उत्म ते उच अवस्था प्राकथन अगले चौपदे विच भी सचियाई नाल गुरू सिख्या अनसार नाम सिमर्ण दा फल हों में दा मरना ते भबेक दा पैदा होना दस्या है सिरी राग महला तीजा हार पगता हारतान रास है गुर पूछ कर है वापार वाही गुरू देव पारी रूप पगतान दी रास हारतान है एस दा वपार ओह गुरू शाहनों पोच के करदे हन हर नाम सलाहन सदा सदा वक्षर हर नाम अदार उन्नानों हर नाम वक्षरदा ही आसरा है एस ले ओह हरी नाम दी सलाहत सदा सदा करदे हन प्रशन वपार कर देयां कदे हर पागत रूपी वपारियानु काटा भी पैंदा है के नहीं उत्तर गोर पूरे हर नाम द्रडाया हर पागत अतोट पंडार पूरा गुरु जाद वपारी पागतां दे अंदर हरी नाम द्रड करा देंदा है तद एह नाम रुपी पंडार अतोट हो जान्दा है पाई रे इस मान को समझाई तांते हे पाई इस अपने माननू समझा ए मान आलस क्या कर है गुर्मुख नाम ते आई रहाओ के हे मेरे मान तुम आलस क्यों करदा है गुरु सन्मुख होके नाम सिमर रहाओ हर पागत हर का प्यार है जे गुर्मुख करे विचार पागती की वस्तू है उत्तर जे गुर्मुख विचार करे तां समझ पवेगी के हरीदी पागती हरीदे प्यारदा नाम है जे कोई पागत सदावे ते प्यार ना होवे ता ओह पाखांड है पाखांड पागत ना होवे दोबिदा बोल खुवार प्यार पाखांड नाल नहीं निबदा एस करके पागती भी पाखांड नाल नहीं हो सकती जो पाखांड नाल पगती करदा है उह अंद्रों होर ते बाहरों दूसरी तरह दा बोल बोलदा है ते उसदे फाल विच खुवार हुंदा है दाने यौंबी अर्थ करदे हन के पाखांडी नो पगत दा बोल लफज लगा देना दुबदा दावाक है पशान की कूँ होए उत्तर ओह पुर्ख जेसदे अंद्र प्यार वाली पगती हुंदी है उसदे अंद्र साचदा ववेकते अंद्रों बाहरों एक होनदा विचार हुंदा है ऐसले ओह रलाया किसे नाल राल नहीं सकदा पाव उसदे तौर उसदे कर्तव उसदा प्रबाव उसनू लुक्या नहीं रहन देंदे सो सेवक हर आखी ए जो हर राख है उरतार हरी दा सेवक जा पगत उसे नू आखी दा है जो हरी नू हिर्दे विच सदा तारन करी रखे मान तान सौपे आगे तरे होमे विच हो मार तान ते मान अगे तर देवे अर्थात हवाले कर देवे ते आपने विच होमे नू मार के कड देवे तान गुर्मुख सो परवान है जे कदे ना आवे हार ओही गुर्मुख हो जान्दा है ओही साई दर परवान हुंदा है ओहो तानता जोग हुंदा है हाँ ओहो ऐसा हो जान्दा है के जैसनों फेर कदे हार नहीं आउंदी पाव ओहो अजैत सूर में वांगों कदे कांप नहीं खानदा कर्म मिलेता पाई ए विन कर्में पाया ना जाए मेहर मिलेता हरी मिलदा है मेहर तों बेना ओह प्राब्त नहीं हुंदा लाख चाव रासीह तरस दे जिस मेले सो मिले हर आए चावरासी लाख जीव पए तरस दे हन पाव सारी स्रिष्टी लोच दी है पर जैसनों अपने नाल आप मेल लवे ओहो हरीनों आके मिलदा है नानक गुर्मुख हर पाया सदा हर नाम समाए हे नानक गुर्मुखा ने सदा हरी वेच समाए रह के ही हरी नो प्रावद कीता है व्याख्या पागत नो वपारी दस्या है उस दी रास जैसनाल वपार शुरू किता ते तान जो उस तो नफे वेचे कठा होया उस भी उस दा हरी नाम है होन सारा कोछ उस दी रास है उस दा नाम रख दे हन हरी तान होन उस आप वपार कर दे हन पाव अगो नाम वंड दे हन पर आपू नहीं शुरू कर दे गुरू दी आग्या विच वपार तोर दे हन हर केसे पास उह अपने हरी नाम दी जो रास भी है ते वक्खर भी है सलहुत कर दे हन क्योंके उना ने तजर्बा कर लिया है उस दे अमुल हुन दा उह हर तान ऐसा है के उना दे वपार करन नाल तुरू दा नहीं तुरू दा परम क्यों पेंदा है उना दा वपार असल विच वपार नहीं दान है क्योंके नाम दे के उह लोकां दी हों कट दे हन ऐस तों सोच फुर्दी है के हर तान दे वपारी जे हर तन देई गए देई गए तद मौक वैसी तन दास देहान के नहीं होर्थें भी फरमाया है खाव है खर्च है राल मिल पाई तोटना याव है वद दो जाई गवडी गौारेरी महला पंजवा एस करके रहाओवेच उपदेश देंदेहान के गुरू नो प्रावत होके नाम जपो अंक दोवेच दस देहान के यों सोजी पैजाएगी के पागती प्रेम दा नाम है प्रेम वेच पकांड नहीं चलादा एस दा दारू दासदेहन के अंतर बवेक विचार तारन करो जो गुर्मक नामतों प्रावत होवेगा आंक तैनवेच दासदेहन के बवेक विचार दुआरा सोजी पाएगी के हरी नू हिर्दे विच तारन करी रखना है ते हौनू हिर्दे विचों कड़ी जाना है सारा आपा अर्प देना है यों अंदर हरी नाम ते नामदा नामी हरी आप प्रग्ट हो जाएगा इह गुर्मख पादवी होएगी आंक चारविच दासदेहन के इह जतन तू कार हो मैं कड नाम सिमर प्यार कार साच तारन कार ववेक बुद्धी वेच आ पार एह साब कोश मेहर सामज क्योंके इश्वर अनुग्र है बेना कोश भी नहीं मिल सकदा ऐसा सामज के पगती कर देया हो नहीं सेर पटदी ते प्रेम पाव मौलदा है एथे कर्म मिलेदा पाव निश्काम कर्मा फेलां द्वारा ग्यान मिले ता हरी मिल्दा है लेना ठीक नहीं बैठदा क्योंके पाद कर्मनों से हारी है एह एक वचन है अर्थ है कर्म मेहर द्वारा एसदा अर्थ कर्मा द्वारा नहीं है फेर केहा है विन कर्मे औस दा अर्थ भी है कर्म तो बिना मेहर तो बिना एस दा अर्थ कर्म अमला बिना नहीं है फिर अगली तौकवेच शपास्ट कर दिता है जैस मेले सो मेले हार आई जैसे तो वेदत हो गया के पहली तौक वेच भी हरीदे कारम पाव मेहरदा जेकर है निरोकत दोबिदा पाददे एथे गुरु जी ने अखरी अर्थ लेहन दूजी बैद दोबिदा बोल पाव दूजी परकारदा वाग अंदर होर है पर बाहर जो वाग करदा है सो अंदरली हालत तो दूजी के समदा है जैस तरह जेन मान होर मुख होर से कांडे कच्चेया आसा से खफरीद